Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे प्रतिशत के प्रश्नों की। प्रतिशत के सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, पूरा वीडियो देखिएगा, सब कुछ समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक आदमी 40% भोजन पर, ठीक है, 20% किराए पर, 12% यात्रा पर, 10% शिक्षा पर खर्च करता है। इन सभी व्यय के बाद वह 7,200 रुपये बचाता है, तो यात्रा पर व्यय राशि ज्ञात करें। देखिए, कोई भी व्यक्ति हो, उसकी जो भी आय होगी, जो भी आय होगी वो अपने आप में 100% होगी, ये बात आप जानते हैं। अब 100% वो कमाता है तो 100% में से क्या किया, 40% उसने भोजन पर खर्च कर दिए, 40% भोजन पर खर्च कर दिए, प्लस 20% किराए पर खर्च कर रहा है, 20% किराए पर खर्च किया, 12% यात्रा पर खर्च किया, 12% यात्रा पर खर्च किया और 10% शिक्षा पर खर्च किया। ठीक है, अब 100% उसने कमाया और ये उसने खर्च कर दिया। टोटल क्या खर्च कितना कर दिया, 40 और 20 60, 60 में 10 जोड़ो 70 और 70 में 12 जोड़ो 82%। टोटल उसने कितना खर्च कर दिया है, 82% खर्च कर दिया। 100% कमाया और 82% खर्च किया। 100 में से जब 82 खर्च हो गया तो बचत कितने की हुई, 18% की बचत हुई। और रुपए में कितने की बचत हो रही है, 7,200 रुपये की, 7,200 रुपये की बचत हो रही है। तो 18% का मान 7,200 के बराबर हो जाएगा। ठीक है, 18% का मान 7,200 के बराबर, तो 1% का मान कितना, 18 से ये भी कटेगा, ये भी अठारह एकम अठारह, अठारह चौक बहत्तर और दो जीरो, मतलब 1% का मान 400 आ गया। 1% का मान कितना, 400। अब आपसे ये पूछ रहा है कि उसने यात्रा पर व्यय राशि ज्ञात करें, यात्रा पर कितना खर्च किया, कितने पर, यात्रा पर, यात्रा पर कितने खर्च किए हैं, यात्रा पर 12% खर्च किए उसने। अब 1% बराबर 400, अब पूछ रहा है यात्रा पर कितने खर्च किए, मतलब 12% का मान। भाई 1% बराबर 400 तो 12 कितना, बारह चौके अड़तालीस सौ। भाई अड़तालीस सौ रुपये की राशि उसने यात्रा पर खर्च की है। निकाल सकते हैं, 400 का मल्टीप्लाई कर दो। अगर वो पूछे कि भोजन पर कितना खर्च किया तो 400 का मल्टीप्लाई 40 से कर दीजिए। पूछे किराए पर कितना खर्च किया, 400 का मल्टीप्लाई 20 से कर दीजिए। पूछे शिक्षा पर कितना खर्च किया, चालीस, चार सौ का मल्टीप्लाई 10 से कर दो। जिससे पूछ रहा उसी से मल्टीप्लाई कर दो, आप निकाल के बता देंगे। जैसे कि 12% यात्रा पर खर्च किया, भाई 12% का मतलब अड़तालीस सौ रुपये उसने खर्च किए, हमने 400 का मल्टीप्लाई 12 से कर दिया। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, जब एक भिन्न के अंश में 10% की वृद्धि और हर में 20% की कमी हो तो, देखिए, आप अच्छे से जानते हैं कि ऊपर वाली संख्या जो होती है वो अंश होती है और जो नीचे वाली संख्या होती है वो हर होती है, ठीक है। वो कह रहा है कि अंश में 10% की वृद्धि, अंश जो भी रहेगा अपने आप में 100% और 100 में 10% की वृद्धि हो जाएगी तो 110% हो जाएगा ये, ठीक है। और हर में 20% की कमी, हर अपने आप में 100%, 20% की कमी हो जाएगी तो हर आपका 80% बचेगा। बचने के बाद परिणामी भिन्न पाँच बट्टे आठ हो जाता है। कितना? पाँच बट्टे आठ हो जाता है। पाँच बट्टे आठ हो जाता है। तो मूल भिन्न क्या थी? मूल भिन्न पूछ रहे हैं। अब देखिए, आपको अच्छे से पता है कि ये जो बराबर वाली संख्या है, बराबर से पहले अगर मैं इसको बराबर के इधर ले जाऊंगा तो संख्याएं पलट जाएंगी। 110 के बटे में 80 है तो 80 कहाँ चला जाएगा? ऊपर, और बटे में क्या आ जाएगा? 110। बराबर से मैं बटे वाली संख्या को बराबर से इधर ले जाऊंगा तो संख्या पलट जाती है। अब जीरो से तो जीरो कट जाएगा, आठ से आठ कट जाएगा, ऊपर कितना बचा? पाँच, और बट्टे में कितना बचा? ग्यारह। पाँच बट्टे ग्यारह, ये आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा कि प्रश्न सभी को अच्छे से समझ में आ गया, किसी को कोई समस्या नहीं होगी। इतना कठिन प्रश्न नहीं था जो समझ में ना आया हो, ठीक है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक आयत की लंबाई में 20% की वृद्धि होती है और चौड़ाई में 10% की कमी होती है तो उस आयत के क्षेत्रफल में प्रतिशत परिवर्तन ज्ञात करें। देखिए, पहले जो लंबाई होगी, पहले जो लंबाई होगी वो अपने आप में 100% होगी, ठीक है। और जो चौड़ाई होगी, जो चौड़ाई होगी वो भी अपने आप में 100% होगी, यह बात जानते हैं। ये पहले की हमने निकाल ली, जो परिवर्तन होगा वो तो बाद में होगा। पहले की मान ली हमने कि पहले की जो लंबाई होगी वो 100% और जो चौड़ाई होगी वो भी 100%, ठीक है। अब बाद में क्या होता है उसे देखिए। बाद में लंबाई में क्या होता है, 20% की वृद्धि हो जाती है। पहले लंबाई 100 थी, 20% की वृद्धि हो जाएगी तो 120% हो जाएगी, ठीक है। और चौड़ाई में 10% की कमी, चौड़ाई पहले 100 थी और चौड़ाई में 10% की कमी हो गई तो चौड़ाई कितनी होगी आपकी, 90% रह गई। अब कह रहा है कि उस आयत के क्षेत्रफल में प्रतिशत परिवर्तन ज्ञात करें, ठीक है। क्षेत्रफल में तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई होता है, ठीक है। इधर भी निकालेंगे, लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है। देखिए लंबाई गुने चौड़ाई पहले वाली कितनी थी, पहले लंबाई आपकी 100 थी और चौड़ाई भी आपकी 100 थी, और बाद में लंबाई कितनी हो गई, 120 हो गई, गुने चौड़ाई कितनी होगी, बाद में 90 हो गई। ये पहले की लंबाई चौड़ाई है, ये बाद की लंबाई चौड़ाई है। दस का सौ का मल्टीप्लाई सौ से ये दस हज़ार हो जाएगा आपका। 120 का मल्टीप्लाई 90 से करेंगे दस हज़ार आठ सौ हो जाएगा। पहले लंबाई गुणे चौड़ाई इतनी थी, बाद में इतनी हो गई तो कितनी बढ़ गई, दस हज़ार से दस हज़ार आठ सौ हो गई तो कितनी बढ़ रही है, 800 बढ़ रही है। कितनी की वृद्धि हो रही है, 800 की। कितने पर हो रही है दोस्तों, कितने पर हो रही है, दस हज़ार पर हो रही है।
और प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, दो जीरो से दो गया और दो जीरो से ये भी दो गया, बचा कितना, आठ। इसका मतलब आठ परसेंट की वृद्धि हो रही है। ठीक है, आठ परसेंट की वृद्धि, ये आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से क्लियर हो गया है, किसी को भी प्रश्न में यहाँ कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक परीक्षा में राम अधिकतम अंक का तीस परसेंट प्राप्त करता है। जो राम है वो कितना प्राप्त करता है, तीस परसेंट अंक प्राप्त करता है और अस्सी अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। अनुत्तीर्ण का मतलब फेल हो जाता है। अगर ये अस्सी अंक इसको और मिल जाते राम को तो ये फेल नहीं होता, पास हो जाता, तो हम इसको पास बना लेंगे। अस्सी अंक इसको और दे देते ताकि ये पास हो जाए, फेल ना हो। और कौन सा व्यक्ति है, श्याम है। दूसरा व्यक्ति श्याम है। श्याम जो है दो सौ अंक प्राप्त करता है। कितने, दो सौ अंक प्राप्त करता है और पंद्रह परसेंट से अनुत्तीर्ण हो जाता है, मतलब पंद्रह से ये भी फेल हो जाता है। तो इसे भी हम पास बना लेते हैं, तो पंद्रह परसेंट इसको दे देते हैं ताकि ये पास हो जाए। इस प्रश्न में पास पास बनाना होता है दोनों तरफ, तो मैंने इसको अस्सी दे दिए क्योंकि अस्सी से फेल हुआ है। अस्सी इसको दे देंगे तो ये पास हो जाएगा। ये पंद्रह परसेंट से फेल हुआ है, पंद्रह परसेंट इसको दे देंगे तो ये भी पास हो जाएगा। अब करना क्या है, प्रतिशत वाले एक तरफ ले लो। ठीक है, अब मैं पंद्रह परसेंट को इधर लाऊंगा तो ये प्लस का है, इधर आके माइनस, तो तीस परसेंट में से पंद्रह परसेंट गया तो पंद्रह परसेंट ही बचेगा। अस्सी को इधर लेके जाऊंगा तो दो सौ में से अस्सी घट जाएगा एक सौ बीस, तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू एक सौ बीस। आपसे कह रहा है कि परीक्षा के अधिकतम अंक क्या थे। अधिकतम अंक मतलब सौ परसेंट का मान पूछ रहा है। कितने परसेंट का, सौ परसेंट का। तो कैसे निकालेंगे, इस एक सौ बीस में पंद्रह से डिवाइड दे देंगे, एक सौ बीस में पंद्रह से डिवाइड कर देंगे, सौ परसेंट का मान पूछ रहा है तो सौ से गुना कर देंगे, आंसर आ जाएगा पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, आठ का मल्टीप्लाई सौ से कर दीजिए आठ सौ। तो परीक्षा में टोटल अंक कितने थे, आठ सौ थे। ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, सभी को प्रश्न क्लियर हो गया होगा, कोई समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि एक कस्बे की वर्तमान जनसंख्या बहत्तर हजार छः सौ है और यह प्रतिवर्ष दस परसेंट कम होती है तो दो वर्ष बाद यह जनसंख्या क्या होगी। एक कस्बे की जनसंख्या बहत्तर हजार छः सौ है, अब ये दस परसेंट कम होती है। भाई कोई भी जनसंख्या हो वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगी, दो चार एक हज़ार दो हज़ार दस हज़ार बहत्तर हज़ार जितनी भी हो वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगी। अब हंड्रेड परसेंट में से क्या हो रहा है कि वो हर साल दस परसेंट कम हो जाती है। अब दस परसेंट इसमें से कम होती है तो इसका मतलब नब्बे परसेंट बचेगी, परसेंट का मतलब बटे में सौ।
अब जितने वर्ष की बात कह रहा है इसी उतने ही बार गुना कर देंगे। दो वर्ष बात कर रहा है तो इसका हम गुना दो बार कर देंगे, नब्बे बट्टे सौ का। अगर तीन वर्ष की कहता तो इसका तीन बार कर देते, चार वर्ष की कहता तो इसी का मल्टीप्लाई चार बार। दो वर्ष की बात की है तो दो बार ही करेंगे, ठीक है। कटा लीजिए, बस आंसर आ गया आपका। देखिए दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट जाएंगे और ये दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट गए, ठीक है। अब इनका क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा। पहले नौ का मल्टीप्लाई मैं इतने से कर दूं, नौ छिक्के चौवन का चार, कैरी का पाँच, नौ दूनी अठारह, अठारह में कैरी का पाँच जोड़ दूंगा तेईस, तेईस का तीन आएगा, कैरी का दो, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ में कैरी का दो जोड़ दूंगा पैंसठ। इन दोनों का मल्टीप्लाई हो गया, इतना आया। अब मल्टीप्लाई कितना बचा है, इस वाले नौ से बचा है, कर देंगे। नौ चौक छत्तीस का छः, कैरी का तीन, नौ त्रिक का सत्ताईस, कैरी का तीन जोड़ देंगे तीस हो जाएगा, फिर से कैरी का तीन, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस में कैरी का तीन जोड़ेंगे अड़तालीस का आठ, कैरी का चार, नौ छिक्के चौवन, चौवन में चार जोड़ेंगे कितना हो जाएगा अट्ठावन। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो गया। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया है, किसी भी व्यक्ति को प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी, सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।